फैजाबात को गोड़ा से जोड़ने के लिए जो नया फुल का निर्माड हुआ है वो धिमुआ घाट पे हुआ है और ये धिमुआ घाट सुहावल की तरफ से जब हम नबाब गंज की तरफ जाते हैं तब जो है ये सर्यू नदी पे बना है और सुहावल से दो तीन किलो मीटर की दूरी पर ये फुल बना है और इस फुल से नबाब गंज की दूरी बहुत ही कम हो गई है अब और ये सर्यू जी का नजारा है आप लोग देखिए और जर्दन कीजिए बहुत ही अच्छा लगता है लोग यहां पे रुकते हैं और सेलफी भी लेते हैं मान के चलिए सेलफी पॉइंट बन गया है एक तरफ से नजारा तो आप लोग देखी रहे हैं जलस्तर तो बढ़ा नहीं अभी लेकिन यह है कि तब भी जल है यह वही पुल है धेमागाट का इसकी लंबाई लगवग सोला सो मीटर है पुल तो काफी अच्छा बना है लेकिन इसके आगे की सड़क जो है कुछ तूट चुकी है कह कहीं पर दरसल जब शर्यू जी में बाढ़ आता है तो वैसे इस्तित में यहां पर मिलब बलूई मिट्टी है और सब करार गिर के सब तूट जाता है रास्ता है इसके आगे बहुत ही खराब रास्ता है लेकिन अब जाना है तो पार तो करना ही पड़ेगा सब को एक सब कुछ ठीक है लेकिन जहां मितलस्तर वढ़ा उसके बाद तो दिक्कत तूट